नमस्कार मैं मुश्यामगिरी आप देख रहे हैं हमारा चैनल मुद्दा भारत का मुद्दा भारत का यानि मुद्दा आपका आज हम अपनारे साथ स्टुडियों में मेमान हैं मनुश सिंदे जी जो कांग्रेस कोरिष्ट नेता हैं महारास प्रदेश सच्चीव हैं इन से हम जानेंगे इनके करींबी जो हैं मुख क्नें पने हुए हैं जो आपके मित्र भी हैं और पडशी आपके साथ में नगर्स्योंक में भी आपके साथ में रहे है और बिरोधी इसलिए बोलाओं कि आप उनके खिलाब चुनाव भी लड़े हैं बिदान सभाव चुनाव लड़े हैं तो उनके बारे में क्या कहेंगे जो अचानक उनको मुखबंदरी बस दिया गया और जैसे अचानक लोगों ख़बर लगी शामगिरी जी सबसे पहले अभी जो जिस तरह के से राजनिती चल रही है महराश्टा में एक नेक्स लेवल की राजनिती एक अलग तरह कि अलग समस्कार की राजनिती आपने जो देखी है उस तरह की काज जी राजनिती देखते वए मैं एक हूँगा कि राजनीती में कोई दोस्त भी नहीं होता है दुश्मिन भी नहीं होता है तो यह सबसे पहले मोई पैस पश्टे करना चाहता हूँ अभी है एकना जी मुख्यमंत्री बने उनको मेरे तरह से सुपकामना है अब उनको पुरा महराष्टर राज्य की अच्छा सिवा करना है महाराष्टा की समस्याओं का निवारन करना है महाराष्टा में कुछ अच्छी चीजों को लाकर लोगों के प्रती एक महाराष्टा में महाराष्टेन लोगों को नय दिने की उसको कोशिश करनी है और उनके लिए एक दोस्त क्या इसी साथ से पॉलिटिकल एक राजनीतिक हमसफर दोस्त जो मेरे राजनीति में हमसफर रहे हुए उनको मैं शुबकामना देता हूँ और वो बिल्कुल अच्छी तरह से मिली जवाबदारी जो मिली है मिली है किस तरह से मिली है उसके उपर चर्चा करना जी इंपॉर्टन नहीं है लग र तो अच्छी तरह से निवाओ या इसके लिए हम बिल्कुल साथ रहें मनुची बात बताईए कि आपको साथ में यह से बताएं कि हमसफर राजनीति हैं और इस तरह से जो आपके साथ में एक तरह से कार्य करता फिर नगर शिवक फिर एमेले बने आप भी उनके साथ में किसका उद्देश कुछ और होता है मेरा उद्देश एक निष्ट का है आपने दिखा होगा यह सब कुछ मुझे शायद जमानी होगा यह सब करने के लिए जमानी होगा और इसका फॉल हो गया उसके लिए मुझे कोई यह नहीं है आज मैं मेरे पार्टी के प्रतिक मुझे इस बार के खुशी भी है और चाहता तो बहुत से प्रेपोजर इसके पहले मेरे साथ वाले जितन दावाड भी है मेरे साथ वाले प्रताप सन्नाइक भी है एचेस पार्टियल भी है बहुत से लोग है आज नारण पवार से लेके सब लोग है सब लोग उने अपना अपना नीर ने लिया हवा को देखते हुए अपना रूख बदने की कोशिश की अब हम लोग को नहीं रूख बदना था हम लोग को रहना है एक निश्ट तो उसका तो होना ही है मगर कहीं ने कहीं तो हमारी भी एक सन्मार है इस बात को लेके और इसी बात को लेके आज जहां पर भी जाता हो तो एक इज़त मिलती रहती है पोस्तों क्या आएंगे और जाएंगे अपको क्या लगता है कि जो एक ना संदी ने किया है वो सही है या गलत है अब उसके बारे क्या गएंगे अब राज निती में कोई सही और गलत होता नहीं है मैं बोला ना कि मेरी निती मत्ता मेरे लिए लाग हूँ है उनका निती, उनका उनका डिसीजन, उनका निर्णे उन्हों लिया है, उनको शायद सही लगता होगा या गलत लगता होगा तो उनकी अपने विचार है उनकी अपनी विचार धारा है उनको अच्छा लगता रहेगा शायद उनने वो विचार लिया अब उच्छारों के साथ लोगों को जाना है या ना जाना है यह आने वाला वक्ती बताएगा कि क्या उम्मीद करते हैं कि महारास्ट को अरुखास का ठाने दिशुजशन ठाने शहर को कितनी उम्मीद इन इस मुक्हमंत्री से एक मुक्हमंत्री बात यह बिल्कुल ठाने करों को एक आशा की उम्मीद एक किरन आई हुए कि एक ठाना के मुख्यमंत्र हुए है ठाना की डिवलोप्मेंट में टी चंदर शेकर से लेके सभी कमिशनर का साथ रहा है एक नहीं नहीं सोच लेके कमिशनर आये और उस वक हम कॉर्परेशन में हुआ कर में एक जमाने में एकनाश Ind ؟ जी सभा इते और में भी इत्रा था था ता हर वक्त ऐसे अच्छे ओपिसलोंको साह देखिया आज ऐड talked नया ॥ाना और नया थाना बनने जारा है roads अच्छे तो बनने जा रहे रहे हैं उसके बावजूद से अन भी अपने होने के बाद और कुछ अच्छी स्मार्ट सिटी होगी जो आज तक सिर्फ पेपर पे रही है तो हुपस आशाय है आशाय है देखते मनुझी यहां पर एक सवाल यह भी उड़ता है कि एगनासिदेजी मुख्यमंतिर दो बन गए है आज उनको उड़ो ठाकरी जी ने अपने पार्टी से भी निस्कासित करने का फैसला ले लिया है या निकाल भी दिया है तो क्या लगता है उनको नया जंडा किस तरह कराएगा उनका एक बात आपको बताना चाहता हूँ मैं भी हमारे स्टूडन यूनियन से भी राजनीते में कॉलेज से रहा हूँ कॉलेज आवस्ता से रहा हूँ तो आज के इतनी प्रवास में मैं बता सकता हूँ कि एकना सियम तो बन गए है मगर जेना तो उनको किसी भी आज़त में स्विशने का नहीं मिलेगा ना उनको धनुश्यवान मिलेगा ना उनका बहुत सिंबाल भी नहीं मिलेगा क्योंकि आज लोगों को इस बात के लिए कन्फूजन है जो मुझे भी है मुख्यमंत्री बनना उसके लिए हमारे पास जो MLA है वो संक्या करके बता सकते है मुझे पार्टी के लिए ये सवाल बहुत पहले आया था जब आपको पता है सबसे पहले तो मारुत राओ शिंदे जो ठाना के उन्होंने बन किया था उसके बाद मेरे काल से शिंगरे उन्होंने बन किया था उसके बाद बुजबन साहब ने बंड किया था उसके बाद शायद नारा नगाने साहब ने किया था और गणेश नैगी किया था इतने बंड हो गए इतने बंड होने के बाद यही हो गया था कि शायद शिवशेनाई उनके हाथ में जाएगी उनका चिनन जाएगा और जो काइदा नियम संगत नगा बना हुआ है वो इस सबसे उद्दव ठक्रे साहब ही वहाँ पर अद्दक्षा करके रहेंगे और वो पार्टी में किसको निकालना है पार्टी में किसको लेना है उसका अंतिम नेने उनके पास ही देगा करके तो ये बात को बूल जाओ के वहाँ पर आज के लोगों की जो चर्चा चल लेए कि स्विशनें भी कंट्यूज़ है कि हम स्विशना में है कि कहीं और चले गए स्विशना कोंटा जहना क्यों हाती ऐसा प्रकर का एक बड़ा क्विशन मारक है हम लोग तो संगटना के लोग है संगटना को ज्यादा मतव देते हैं बाकी पुपदों को ज्यादा मतव देते नहीं है और गनाज जी इंपर्टन फॉर मी अब आगी पता निया चीज को कैसे अंडल करें एक नाज शिंदे साब कैसे अंडल करें आई डोंट नो क्योंकि आज तक का तो इत्यास रहा है जो पार्टी से चल आई है तो सिंदे साब एक इसमें सवाल और उड़ता है राजयपाल के उपर चिस तरह से महाराश में राजयपाल ने अपनी भूमिकाने वाई है क्या सही है या आप सो कुछ अलग तरीस देखते हैं हिए या मुझी डाखुट्ड आ रहा है राजयपाल यह जिसा है अज तक बहुत राजयपाल देख्योंट उए परएऑ मुझे इनको राजयपा च हिच्च हो रहा थे शायद यह भाजयपार हो सकते हैं जीसे भाजयपाल तो जी सरी कहसे वहराइं ले रहे तो आपको हमारा वीडियो कैसा लागा हमें जरूर बताए कमेंट बॉक्स में लिखे और पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना बोलें नहीं नहीं नहीं